हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों मेरा नाम है सैफ खान और मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे बच्चों में इस्तेमाल होने वाले सारे antibiotic इंजेक्शनों के बारे में कि जब बच्चों को कोई बीमारी होती है, परेशानी होती है, तो तब कौन सा antibiotic लगाया जाता है। हम यह बीमारी के हिसाब से आपको बताएंगे कि कौन सी बीमारी में बच्चों को कौन सा antibiotic injection लगाया जाता है। काफ़ी डिटेल से हम आपको बताएंगे। हमें जो है पाँच साल का एक्सपीरियंस है इंजेक्शनों के बारे में, तो इस वजह से हम आपको जेन्युइन जानकारी देंगे। तो आप हमारे साथ आखिर तक इस वीडियो को देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, आप फार्मासिस्ट हैं या प्रैक्टिस करते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ तीन चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे इंजेक्शन का नाम कि इंजेक्शन किस नाम से मार्केट में मिलता है, उसका क्या नाम है। उसके बाद हम जानेंगे कॉम्पोजिशन, मतलब उसके अंदर क्या ड्रग है, साल्ट क्या होता है वो जानेंगे। और लास्ट में हम जानेंगे उसके यूज़ के बारे में कि उसको कब लगाया जाता है, डॉक्टर उसे बच्चों को किस परेशानी में लगाते हैं। हम यहाँ तीनों चीज़ें डिस्कस करेंगे जिससे आपको वीडियो को समझने में आसानी होगी। तो दोस्तों सबसे पहला हमारा इंजेक्शन आता है टैक्सिम 250। आप देख सकते हैं टैक्सिम 250 के नाम से ये मार्केट में मिल जाता है। काफ़ी अच्छा antibiotic injection होता है, बहुत ज़्यादातर बच्चों को ये लगाया जाता है। और इसके अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें साल्ट क्या होता है, कंटेंट क्या होता है, तो इसके अंदर होता है सिफोडॉक्सिम सोडियम। आप देख सकते हैं सिफोटॉक्सिम सोडियम होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि ये कब लगाया जाता है, डॉक्टर इसको कब लगाते हैं, तो माइल्ड फीवर, माइल्ड फीवर मतलब मौसमी बुखार, अचानक मौसम बदल जाने की वजह से बच्चों को बुखार आ जाता है, तो उस बुखार को उतारने के लिए इसको लगाया जाता है। या फिर कफ, कफ मतलब खांसी, बच्चों को अगर अचानक खांसी हो जाए तो उस खांसी को कंट्रोल करने के लिए भी इसको लगाया जाता है। या फिर लंग्स infection मतलब फेफड़ों में संक्रमण, फेफड़ों में infection हो जाता है, संक्रमण हो जाता है, तो संक्रमण को दूर करने में भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और दोस्तों इसको हम I am या आई वी दोनों रूट से लगा सकते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है, आप देख सकते हैं मोनोसेफ एस बी इंजेक्शन। ये इसी नाम से मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इस तरह की पैकेजिंग होती है इसकी। और इसके अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या होता है, तो दोस्तों इसमें होता है सेफ्ट्रोक्सोन एंड सल्बैक्टम, दो साल्ट होते हैं इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि इसे डॉक्टर कब लगाते हैं, किस परेशानी में लगाते हैं, तो टाइफाइड फीवर, जब बच्चों को टाइफाइड फीवर हो जाता है तो उस टाइफाइड के फीवर को कम करने के लिए इसको लगाया जाता है। या फिर नमूनिया, अगर किसी बच्चों को अचानक ठंड लगने की वजह से या किसी वजह से नमूनिया हो जाती है तो उस नमूनिया को भी रोकने का, कंट्रोल करने का काम ये करता है। या फिर स्किन एलर्जी, स्किन एलर्जी मतलब त्वचा में एलर्जी हो जाती है बच्चे को, खाल में infection हो जाता है किसी तरह का, तब भी जो है डॉक्टर इसको लगाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है फोरसेफ इंजेक्शन। आप देख सकते हैं फोरसेफ दो सौ पचास एम जी की पैकेजिंग में आता है। और इसके अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर होता है सेफोरोक्सिम सोडियम, आप देख सकते हैं ये साल्ट होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि ये कब लगाया जाता है बच्चों को, तो ये लगाया जाता है स्किन infection, मतलब त्वचा में infection हो जाता है किसी बच्चा बच्चे के खाल में infection हो जाता है तब इसको लगाते हैं डॉक्टर। या फिर आई infection, आई infection मतलब आंखों में संक्रमण हो जाता है, आंखों में infection हो जाता है, सूजन आ जाती है, तो उस कंडीशन में भी जो है डॉक्टर इसको लगाते हैं। या फिर एयर infection, कान में infection हो जाता है बच्चों के, कान के ऊपर सूजन आ जाती है, कान लाल पड़ जाता है, तो तब भी इसको लगाया जाता है। या फिर लंग infection, लंग infection मतलब फेफड़ों में infection हो जाता है बच्चों के, सांस लेने में दिक्कत होती है, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है, तब भी इसको लगाया जाता है। फिर हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है मेरो इंजेक्शन। आप देख सकते हैं मेरो इंजेक्शन जो कि 250 mg की पैकेजिंग में आता है। और इसके अंदर क्या अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, इसके अंदर होता है मेरोपेनम, काफ़ी हाई साल्ट होता है, ये काफ़ी अच्छा इंजेक्शन होता है मेरोपेनम, काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लेते हैं डॉक्टर इसे। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें इसे कब लगाया जाता है, तो इसे लगाया जाता है नमूनिया, जब बच्चों को नमूनिया हो जाती है तब इसको लगाया जाता है। या फिर मेजर इंजरी, मेजर इंजरी मतलब गंभीर चोट लग जाती है, अचानक बच्चा गिर जाता है, उसके चोट लग जाती है, कट लग जाता है, घाव हो जाता है, तो उसको उससे भी रिलीफ पाने के लिए डॉक्टर इसको लगाते हैं। या फिर किडनी infection, गुर्दों में infection हो जाता है, संक्रमण हो जाता है गुर्दों में बच्चे के, तब भी इसको लगाया जाता है। या फिर यूटीआई infection, यूटीआई infection का मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट infection, पेशाब की नली में infection हो जाता है। बहुत सारे बच्चों के जो है जन्मजात से ही पेशाब की नली में infection हो जाता है, पेशाब जो है उन्हें ठीक तरीके से नहीं आ पाता, तब भी उसको ठीक करने में इसको लगाया जाता है। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है मेगापेन इंजेक्शन, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है, काफ़ी अच्छा इंजेक्शन होता है मेगापेन antibiotic. और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, क्या साल्ट होता है, तो इसके अंदर एम्पीसिलिन एंड क्लोक्सासिलिन होता है, दो साल्ट होते हैं इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि इसको कब लगाया जाता है, तो इसको लगाया जाता है स्किन एलर्जी, जब त्वचा में एलर्जी हो जाती है किसी बच्चे के, खुजली हो जाती है बहुत ज़्यादा, तब इसको लगाया जाता है। या फिर रिंग वॉर्म, रिंग वॉर्म मतलब बच्चों के दाग बनने लगते हैं, इस तरह के चकत्ते हो जाते हैं बच्चों के, दागों को ठीक करने में भी इसको लगाया जाता है। या फिर आई इंजरी, आई इंजरी मतलब आँख में बच्चे के कुछ लग जाता है, धूल मिट्टी चली जाती है या कुछ लकड़ी वगैरह कुछ भी आँख में लग जाता है जिससे आँख लाल पड़ जाती है, तो तब भी इसको लगाया जाता है। तो इसके ये तीन यूज़ होते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है एजीनॉक्स 500 की पैकेजिंग में। एजीनॉक्स 500 की पैकेजिंग में ये इंजेक्शन आता है। और इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है एजीथ्रोमाइसिन। एजीथ्रोमाइसिन काफ़ी अच्छा साल्ट होता है और इसको जो लगाया जाता है बच्चों को, इसको यूज़ जो किया जाता है वो किया जाता है वूपिंग कफ। वूपिंग कफ मतलब काली खांसी, जब बच्चों को काली खांसी हो जाती है, बहुत ज़्यादा खांसी होती है, तब इसको लगाया जाता है। या फिर नमूनिया, जब बच्चों को नमूनिया होती है तब इसको लगाते हैं। या फिर लंग infection, फेफड़ों में infection हो जाता है बच्चे के, तब भी इसको लगाया जाता है। फिर नेक्स्ट आता है दोस्तों मीकासिन इंजेक्शन। मीकासिन जो कि 250 mg की पैकेजिंग में आता है, काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आने वाला इंजेक्शन है ये, काफ़ी अच्छा antibiotic होता है। और इसके अंदर अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर होता है अमीकासिन 250 mg, अमीकासिन होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि इसे कब लगाया जाता है, तो इसको लगाया जाता है टाइफाइड फीवर, जब बच्चों को टाइफाइड फीवर हो जाता है तब इसको लगाया जाता है। या फिर डायरिया, डायरिया मतलब दस्त पेचिस हो जाते हैं बच्चों को, दस्त लग जाते हैं तब इसको लगाते हैं डॉक्टर। या फिर साइनेटिस, साइनेटिस दोस्तों एक नज़ले की बीमारी होती है, इसमें क्या होता है कि हल्का सा मौसम बदलने से, से बच्चों को जो है अचानक छींके ज़ुकाम हो जाता है, तो उसको हम साइनेटिस बोलते हैं, तो उस कंडीशन में भी इसको लगाया जाता है। और इसको I am I V दोनों रूट से लगा सकते हैं। फिर नेक्स्ट इंजेक्शन आता है हमारा दोस्तों फोर्टम इंजेक्शन। आप देख सकते हैं फोर्टम जो कि जी एस के कंपनी बनाती है। इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसमें होता है सेफ्टाजिडाइम, आप देख सकते हैं सेफ्टाजिडाइम होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें, इसको कब लगाया जाता है, तो इसको लगाया जाता है माइल्ड फीवर, मतलब मौसमी बुखार आ जाता है, मौसम बदलने की वजह से बच्चों में बुखार देखने को मिलता है तब इसको लगाते हैं डॉक्टर। या फिर डायरिया, डायरिया मतलब दस्त पेचिस हो जाती है तब इसको लगाते हैं। या फिर लंग infection, फेफड़ों में infection हो जाता है बच्चों को किसी वजह से, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। तो दोस्तों हमने आपको सभी तरह के इंजेक्शन बता दिए, आप खुद से किसी भी इंजेक्शन को लगाने का प्रयास ना करें। ये वीडियो सिर्फ आपको जो है मेडिसिन की नॉलेज देने के लिए बनाई गई है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे। जय हिंद, वंदे मातरम।